दोस्तों, कल मेरे पास मेरा एक मित्र आया और उसने मुझे कहा कि उसको इसके बॉस ने एक वीडियो दिया है जो लगभग दो घंटे का है और उसे उस वीडियो को टाइप करना है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ना तो उसे हिंदी टाइपिंग आती है और ना ही उसे इंग्लिश टाइपिंग आती है, तो वो वीडियो को देख देख कर कैसे टाइप कर सकता। तो मैंने उसे कहा कि इसका एक बहुत ही गजब सोल्यूशन है जिसकी मदद से आप किसी भी वीडियो को टाइप कर सकते हैं, वो भी बिना टाइपिंग सीखे। तो उसने मुझसे कहा कि यार ये कैसे पॉसिबल है, क्या ऐसा हो सकता है कि हम यूट्यूब पर कोई वीडियो देख रहे हैं या फिर कोई हम लेक्चर देख रहे हैं और वो लेक्चर देखने के साथ साथ टाइप भी होता चला जाए, और अगर ऐसा हो गया तो इससे बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप किसी भी वीडियो को बिना टाइपिंग सीखे टाइप कर सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये माइक है जिसकी मदद से मैं अपनी यूट्यूब वीडियोस को क्रिएट करता हूँ और अगर मैं इसका इस्तेमाल करता हूँ तो मैं अपनी वीडियोस को टेक्स्ट में कन्वर्ट नहीं कर पाऊँगा। उसकी वजह ये है कि ये बेसिकली एक्सटर्नल वॉइस को ही कैचअप करता है, यानी एक्सटर्नल वॉइस को ही रिकॉर्ड करता है। अब जैसे स्पीकर से आने वाली कोई भी वॉइस होगी उसे ये अच्छी तरीके से रिकॉर्ड नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों, माइक जो होता है वो आपके लैपटॉप पे भी होता है और आपके डेस्कटॉप में भी होता है। तो आप डेस्कटॉप में से आसानी से इसके प्लग को निकाल देंगे तो ये बेसिकली आसानी से डिसेबल हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास लैपटॉप है तो उसे इन सेटिंग से जाकर के आपको डिसेबल करना होगा, उसके बाद जाकर के आप अपनी वीडियोस को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर पाएंगे। तो आइए जानते हैं हम इसे किस तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है स्टार्ट बटन पर और यहाँ पर आपको टाइप करना है control panel. Control panel type करने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको व्यू बाय का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आप क्लिक करके कैटेगरीज वाइज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज भी ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपको लेना है लार्ज आइकन्स और इसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है साउंड। साउंड पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ से हमें प्लेबैक ऑप्शन को छोड़ते हुए रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, पहला माइक्रोफोन है और दूसरा स्टीरियो मिक्स है। दोस्तों, यहाँ पर हमें माइक्रोफोन को डिसेबल करना होगा ताकि ये बाहर की कोई भी वॉइस को कैप्चर ना कर पाए। तो यहाँ पर हम माइक्रोफोन को डिसेबल कर देते हैं और इसे डिसेबल करने के लिए आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है और यहाँ से इसे डिसेबल पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, इतनी सेटिंग्स करने के बाद अब आपको यहाँ से इसे कैंसिल कर देना है और इसके बाद यहाँ से कोई भी एक वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से गूगल को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर हम करेंगे D O C dot new. इतना टाइप करने के बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। Doc dot new basically M S Word की एक्सटेंशन कमांड होती है। आप डायरेक्टली यहाँ पर डॉक्स डॉट न्यू डाल करके Ms Word को ओपन कर सकते हैं।
और इसके बाद आपको जाना है यहाँ से टूल्स ऑप्शन पर और यहाँ पर आपको दिखाई देगा वॉइस टाइपिंग का एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक माइक का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पर आपको लैंग्वेज पर क्लिक करना है और आपकी वीडियो जिस भी लैंग्वेज में है उस लैंग्वेज को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मान लीजिए हमारी जो भाषा है वो हिंदी है तो यहाँ से हम हिंदी को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर नए टैब में यूट्यूब को ओपन कर लेते हैं और यहाँ से हम अपनी ही कोई एक वीडियो प्ले कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी ये वीडियो है, हम इस वीडियो को यहाँ पर प्ले करने वाले हैं और उसके बाद हम इसे यहाँ पर छोटा कर लेते हैं और उसके बाद आपको किसी भी एक वीडियो पर क्लिक कर देना है और उसके बाद हम अपनी ही एक वीडियो यहाँ पर ओपन करके इसको प्ले करके आपको सुनाते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर वीडियो को प्ले करना है और उसके बाद रिकॉर्ड आइकन पर आपको क्लिक कर देना है। रिकॉर्ड आइकन पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर जो भी बोला जा रहा है वो यहाँ पर खुद ब खुद रिकॉर्ड होता चला जा रहा है। यहाँ पर हमने वीडियो को म्यूट किया हुआ है ताकि आपको मेरी जो वॉइस है वो प्रॉपर सही तरीके से सुनाई दे और समझ में आए। तो दोस्तों टाइपिंग कंप्लीट होने के बाद आपको जाना है यहाँ से वापस से कंट्रोल पैनल के अंदर और यहाँ से आपको वापस से साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद वापस से आपको रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ पर आपको अपना माइक्रोफोन अनेबल कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पहले से ही अपने माइक्रोफोन को यहाँ पर अनेबल कर रखा है। अगर आपका यहाँ पर डिसेबल है तो यहाँ पर आप इसे अनेबल कर लीजिए ताकि आप अपनी एक्सटर्नल माइक का यहाँ पर इस्तेमाल कर पाएँ। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो? अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।